तो हे एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sandhya computer classes. मैं श्रवण कुमार एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके इस बेहतरीन मंच पे। सभी विद्यार्थी जुड़ जाइएगा इस सेशन के साथ में, क्योंकि आज का सेशन काफ़ी शानदार और जानदार होने वाला है। जितने भी अभ्यर्थी जुड़े हैं आप सभी का तहे दिल से स्वागत। आज के मोटिवेशनल कोट के साथ में आज की क्लास को शुरू करते हैं कि रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, यूं थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और इस बार मिलने का मजा भी आएगा। तो 22 तारीख के दिन एग्जाम पे फतेह करने वाले हैं, तो जुड़ जाइएगा इस सेशन के साथ में, क्योंकि इस बार सेशन में धुआं धुआं होने वाला है। तो जितने भी अभ्यर्थी मेरे से जुड़े हैं आप जल्दी से मुझे कमेंट करेंगे जितने आपके क्वेश्चन बैठ रहे हैं, और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि क्वेश्चन को उनके आंसर के साथ में, यानी क्वेश्चन नंबर के साथ में आप आंसर लिखते रहे, ताकि मुझे भी पता चले कि आप किस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। तो ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए क्लास के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पे आप सभी को दिख रहा है, उम्मीद है आप कमेंट करते रहेंगे कि किसका उपयोग दो या दो से अधिक डिवाइसों के बीच फाइलों को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। तो मेरे विद्यार्थी जल्दी से जल्दी कमेंट करें, उम्मीद रहेगी आप सभी से कि आप लोग कमेंट करेंगे। देखिए मेरे पास में इतना समय तो नहीं रहता कि आप सभी की कमेंट का मैं जवाब दे पाऊंगा, लेकिन हाँ मैं मेरी ओर से क्वेश्चन आपको बताता जाऊंगा, आप भी अपनी ओर से ट्राई करते रहिएगा। देखिए आपसे बोला है कि किसका उपयोग दो या दो से अधिक डिवाइसों के बीच फाइलों को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। तो मेरे विद्यार्थी यहाँ से जो आपका है करेक्ट आंसर कौन सा हो जाता है, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अब देखिए यहाँ से है जो और आपसे क्या क्या एग्जामिनर की अप्रोच हो सकती है, तो ब्लूटूथ आपसे पूछा जा सकता है कि किस प्रकार का नेटवर्क है। तो मेरे विद्यार्थियों आप सभी को पता रखना है कि ब्लूटूथ जो होता है एक पैन प्रकार का नेटवर्क होता है। आप बोलेंगे कि सर पैन का मतलब क्या होता है, तो आप सभी को पता रखना है कि पैन का मतलब होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? Personal area network. ये इतनी सी बातें आप यहां से क्लियर रखेंगे तो आपका क्वेश्चन इस बार बिल्कुल सटीक बैठने वाला है। आप सभी ने लगभग कमेंट की हैं, जो अभ्यर्थी सेशन से लेट जुड़ रहे हैं भाई आप सभी का भी संध्या कंप्यूटर तहे दिल से आभार व्यक्त करता है। आप सभी विद्यार्थियों से उम्मीद है कि आप जो है इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिएगा, क्योंकि आप सभी के जो है एग्जाम में जितने भी स्टूडेंट बैठने वाले हैं उन सभी के लिए आज का सेशन काफ़ी शानदार होने वाला है। देखिए दूसरा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि सूचना का सुपर हाईवे किसे कहा जाता है। विद्यार्थियों एक ऐसा सेशन जहां से आपको बहुत सारे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप जल्दी से जल्दी कमेंट करें, तब तक मैं आपको बताता हूं कि सूचना का सुपर हाईवे का मतलब क्या होता है। कि मेरे विद्यार्थियों एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जिसके माध्यम से सूचना को एक तीव्र तरीके से एक जो है पहुंचाया जाएगा, एक उसका संप्रेषण किया जाएगा। तो इनमें से किसके माध्यम से आप जो है सूचना को एकदम हाईवे, सुपर हाईवे पे जैसे गाड़ियां चलती हैं उसी तरह आप सूचनाओं को भेज सकते हैं। तो आप बोलेंगे सर ऐसा तो हमें ऑप्शन एक ही दिख रहा है जिसका नाम क्या है, इंटरनेट, यानी नेटों का नेट, जिसको क्या बोलते हैं, इंटरनेट बोला जाता है। इसको क्या बोलते हैं, नेटवर्कों का नेटवर्क, यानी कि ये क्या होता है, सूचना का सुपर हाईवे होता है, नेटवर्कों का नेटवर्क होता है। आप सभी लोगों को पता रखना है, इसके माध्यम से आप क्या कर सकते हो, एक सूचना को दूसरे जो है टावर तक या आप बोल सकते हैं नेटवर्क तक उसका संप्रेषण कर सकते हैं। तो यहाँ से ऑप्शन ए आप सभी ने दिया है, लगभग आप सभी का जो है करेक्ट आंसर हो जाता है। सेकंड आपसे ये नाम लिया है यहाँ पे आईएसपी। देखिए विद्यार्थियों, ये आईएसपी भी आपको एग्जाम में बहुत बार हूबहू पूछा जाएगा कि आईएसपी क्या होता है। तो आप सभी को पता रखना है कि आईएसपी का पूरा नाम इंटरनेट सर्विस प्रोटोकॉल होता है। कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है आप सभी लोग यहाँ से पता रखना, यानी कि इसका पूरा नाम आपका क्या हो जाता है, इंटरनेट सर्विस प्रोटोकॉल आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और एक आपका जो एक और है इंटरनेट, है ना। इंटरनेट पे आप देख लेना कि इंटरनेट का मतलब होता है कि एक प्रकार का निजी नेटवर्क होगा जो किसी कंपनी, किसी समुदाय के लोगों के द्वारा ही ये चलाया जाएगा, यानी ये सार्वजनिक प्रकार का नहीं होता है। जबकि जो आपको ये इंटरनेट दिखता है ना, ये आपका क्या होता है, सार्वजनिक होता है, जबकि जो इंटरनेट है ये निजी होता है। माइनर सा अंतर है, लेकिन आप सभी को पता रखना है। पता रखोगे तो एग्जाम में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी, वरना आप सभी को पता है कि Rscit exam में भी कई बार जो है अच्छे अच्छे की हालत खराब हो जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप सभी विद्यार्थी जो कमेंट कर रहे हैं भाई आप सभी का तहे दिल से स्वागत। आप जुड़े हैं Rscit के एक बेहतरीन मंच के साथ में जो हर बार विद्यार्थियों की उम्मीदों पर खरा उतरता है और इस बार आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने का जिम्मा ले रखा है। ए ई ए ए ई पी एस है ना, आपसे क्या बोला है, ए ई पी एस का पूर्ण रूप क्या है। अब तो भाई सीधा सा आपको पूरा नाम ही पूछा है तो बता दीजिएगा, जल्दी से जल्दी बता दीजिएगा। तब तक मैं आपको बताता हूं कि ए ई पी एस क्या होता है। तो विद्यार्थी देखिएगा, ए ई पी एस क्या है, एक जस्ट एक प्रणाली है, एक सिस्टम है जिसके माध्यम से आपके पैसों का डिजिटल भुगतान किया जाता है। अब आप बोलेंगे कि सर इसके माध्यम से कैसे किया जाता है, तो विद्यार्थियों ये क्या होता है, आपका आधार इनेबलेड होता है, यानी कि जिस सेंटर पे आप जाओगे वहां पे आपसे क्या किया जाएगा, ई मित्र वगैरह पे आपसे अंगूठा दिलवाया जाएगा और अंगूठे के माध्यम से आपकी फिंगरप्रिंट के द्वारा आपके बैंक अकाउंट से आपका पेमेंट आपको कट करके दिया जाएगा, या फिर जो भी है प्रक्रिया वहां से की जाएगी। तो ऐसा आपने मशीन कई बार देखा होगा और उस मशीन का पूरा नाम विद्यार्थियों क्या होता है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। क्या होता है, Aadhaar enabled payment system. Option A जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है। आप सभी ने कमेंट की, आप सभी का तहे दिल से आभार। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट का एक उदाहरण है। तो विद्यार्थियों देखें काफी शानदार क्वेश्चन ये भी है। अब देखो तब तक आप कमेंट करते रहें, मैं थोड़ा सा आपको ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट के बारे में बता देता हूं। ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट वे वेबसाइट होती है जिसके माध्यम से उपयोग करता है या फिर उपभोगकर्ता क्या कर सकता है, अपनी कोई भी वस्तु है, कोई सामान है, उसका ऑनलाइन तरीके से लेन देन कर सकता है। क्या कर सकता है? ऑनलाइन तरीके से लेन देन कर सकता है। ये जो होती है आपकी चार प्रकार की होती है, B to C, C to C, C to B और एक आपका होता है बी टू बी। अब सर आप बोलेंगे कि सर ये क्या मांझ रहा है, है ना, तो देखिएगा बी टू बी का मतलब इसमें आपको सिंपल से याद रखना है कि बी का मीन्स होता है बिजनेस और सी का मीन्स होता है कंज्यूमर। क्या होता है? बी का मीन्स बिजनेस और सी का मीन्स कंज्यूमर। उसके बाद में बोले कोई सा भी आपको पूरा नाम दे दे तो आप बता दोगे बी टू बी बोले तो बिजनेस टू बिजनेस। इसका तो करेक्ट आंसर आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी, ये जो आपको सरकारी ऑप्शन दिखता है ये यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट विकल्प हो जाता है। विद्यार्थियों देखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आपको देखा जाता है सत्तर तीस का रेशियो होता है कि सरकारी ऑप्शन पे जाएगा, यानी कि जो आपको सरकारी ऑप्शन दिख रहा है कौन सा, उपरोक्त सभी वाला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से राजस्थान सरकार द्वारा चलित ई कॉमर्स वेबसाइट का एक उदाहरण कौन सा है, तो बता दीजिएगा जल्दी से जल्दी। आप सभी से उम्मीद है कि आप कमेंट बॉक्स में जो है आंसर लगातार कर रहे होंगे। विद्यार्थी देखिए सेशन काफी लंबा नहीं कर सकते भाई, आपके पास में भी समय कम है, हमें भी हमारा और भी काम देखना होता है, तो सेशन को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, यानी आपसे थोड़ा सा इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी कोशिश ये रहेगी कि एक एक क्वेश्चन तक अप्रोच मेरी रहने वाली है। आप सभी ने पढ़ा होगा इसके बारे में कि भाई ई कॉमर्स वेबसाइट तो मैंने बता दिया कि जिसके माध्यम से वस्तुओं का लेन देन किया जा सकता है। अब उसी कड़ी में कौन आ गई, राजस्थान सरकार आ गई। आपने बहुत सारे नाम सुने होंगे ना, फ्लिपकार्ट सुना होगा, अमेजॉन सुना होगा, अलीबाबा डॉट कॉम सुना होगा, वगैरह वगैरह, जो कुछ भी आपने नाम सुना है जिसके माध्यम से मिंत्रा है, ये सारे के सारे इसके माध्यम से आप क्या करते हो, ई कॉमर्स करते हो। अब इसमें क्या किया कि राजस्थान सरकार ने भी अपना जो है मूड बना लिया कि भाई हम क्या करेंगे, हम भी क्या करेंगे, एक ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट बनाएंगे। तो उन्होंने फिर ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट बना ली। अब उसका नाम क्या रखा, तो विद्यार्थी उसका नाम रखा क्या, ई बाजार नाम रखा। क्या रखा, ई बाजार। अब आप बोलेंगे कि सर ई ज्ञान क्या होता है, तो देखिएगा विद्यार्थियों, जो ई ज्ञान है ये आपका एक जस्ट आपका क्या है, एक प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से विद्यार्थियों को क्या की जाती है, ऑनलाइन शिक्षा दी जाती है। तो यहां से मेरे ख्याल से आपके डाउट क्लियर हो चुके होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और जितने भी विद्यार्थी लेट जुड़ रहे हैं भाई आप सभी का इस मंच पे स्वागत है। आज की इस बेहतरीन जो है क्लासेस आपकी हो रही है, लगातार आपकी क्लासेस हो रही है, सर के द्वारा भी ली जा रही है, मैम के द्वारा भी ली जा रही है। आज जो है आज का लाइव सेशन मैं लेके आया हूं, तो आज का सेशन काफी दमदार होने वाला है। मेरे विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर सिक्स आप सभी की स्क्रीन पे कि इंटरनेट शब्दावली में आईपी का मतलब क्या होता है, जल्दी से जल्दी बता दीजिएगा कि आईपी का मतलब क्या होता है। अब आप में से आधे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने आईपी नाम पहले बार सुना होगा, तो आप सभी के लिए बता दूं कि जो आईपी होता है, आईपी का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। क्या होता है? Internet protocol. अब आप बोलेंगे सर ये कैसी प्रोटोकॉल? तो देखिए विद्यार्थियों, एक ऐसी प्रोटोकॉल होती है जिसमें आपको क्या किया जाता है कि जो है इस आईपी को आपको किस में लिखना होता है, हमेशा संख्याओं में लिखा जाता है। किस में लिखा जाता है? संख्या में लिखा जाता है। नॉर्मली 9 से 10 संख्या होती है। कितनी होती है? 9 से 10 संख्या होती है, जिसका पूरा नाम आपका क्या होता है? इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। अब कभी कभार एग्जामिनर की अप्रोच होगी कि आपसे वो सीधा क्वेश्चन करेगा कि निम्न में से आईपी एड्रेस का एक एग्जाम्पल है। तो विद्यार्थियों आपको ऐसे ऑप्शन को टिक करना है जिसमें आपको सारे नंबर्स दिखते हो। क्या दिखते हो? नंबर्स दिखते हो। तो मेरे ख्याल से यहाँ से जो है आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप सभी के स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर सात आज की इस क्लास का, आप सभी लोग कमेंट करें। कमेंट करोगे तो ही आपको अपना स्तर जो है देखने को मौका मिलेगा कि भाई हमारी तैयारी इस लेवल की है। मेरे विद्यार्थियों आप सभी से गुजारिश रहेगी कि आप जहां जहां पे से भी ये क्लास देख रहे हैं, कम से कम आप सभी के साथ में जो आपके सेंटर पे जितने भी अभ्यर्थी आ रहे थे उन सभी तक ये क्लास पहुंचा दीजिएगा, क्योंकि इस बार जो है सेशन काफ़ी शानदार होने वाले हैं। और मैं गारंटी के साथ बोलता हूं कि जिस इस प्लेटफॉर्म से जो भी विद्यार्थी पढ़ता है उसको हमने कभी पिछड़ने नहीं दिया है और वादा है इस बार आपका भी एग्जाम तांडव करवा देंगे, है ना। तो अगला जो क्वेश्चन है कि एमएस वर्ड 2010 में फॉर्मेट पेंटर का उपयोग करके विशिष्ट पाठ के प्रारूप की प्रतिलिपि बनाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है। तो काफी बार बताया होगा विद्यार्थियों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाता है? कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी जो है इसकी शॉर्टकट हो जाती है। तो ये तो शॉर्टकट तो भाई डायरेक्टली याद रखनी होगी, इसमें कोई सिस्टम नहीं है कि आपको रटवाया जाए, ये तो आपकी मेहनत है कि आप लगातार हमसे सेशन देखते रहेंगे तो ऐसे ढेरों सारी शॉर्टकट आपको याद रहती रहेगी। लास्ट में हम क्या करेंगे, एक एक वीडियो आपके लिए लेके आएंगे जिसमें आपको सारा शॉर्टकट बता देंगे, है ना। तो एग्जामिनर की जितनी अप्रोच होगी उन सभी तक ले जाने का काम मेरा रहेगा और हमारी टीम का रहेगा। आपका काम है कि आप सेशन को दमदार तरीके से देखिए और सेशन को पूरे राजस्थान के अंदर फैलाना है। जिन फाइलों और फोल्डर को आप हटाना चाहते हो उसके लिए एक अस्थायी भंडार फोल्डर कौन सा होता है, विद्यार्थी जल्दी से जल्दी कमेंट करें, है ना। अब मैं आपको बता देता हूँ कि भाई आप क्या कर रहे हो कि किसी भी फाइलों को आप हैं, कोई फाइल हो सकती है, फोल्डर हो सकता है, आप क्या कर रहे हो आपके कंप्यूटर स्क्रीन से उसको हटा रहे हो या आपके कंप्यूटर सिस्टम से उसको हटा रहे हो, तो उसका अस्थायी बोला है यानी टेम्परेरी बोला है। टेम्परेरी वो किस फोल्डर के अंदर आपकी फाइल या फोल्डर चली जाएगी, तो आप बोलेंगे सर ऐसा तो हमारे सामने क्या होता है, रिसाइकल बिन होता है। अब रिसाइकल बिन अगर किसी ने नहीं देखा हो तो ऐसे गिलास जैसा फोल्डर होता है, उल्टा गिलास ऐसे होता है, उसको क्या बोलता है, रिसाइकल बिन बोलते हैं। अब रिसाइकल बिन में आप क्या करोगे, मान के चलो कि आपका मूड हुआ कि भाई ये फाइल हमें डिलीट करनी है या फाइल को या फा-, फाइल या फोल्डर को अपने सिस्टम से हटाना है, तो आप क्या करेंगे, जैसे इसको डिलीट करेंगे तो वो टेम्परेरी रूप से आपका किस में चला जाएगा, रिसाइकल बिन में चला जाएगा। अब आप बोलेंगे कि सर रिसाइकल बिन में चला गया तो क्या हम उस फाइल या फोल्डर को वापस प्राप्त कर सकते हैं? तो बिल्कुल विद्यार्थियों, आपका माइंड बिल्कुल सही दिशा में जा रहा है कि आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? यस, कर सकते हैं। इसके बाद में कभी आपसे यूं पूछा जाए कि क्या आप रिसाइकल बिन में फाइलों को भेजकर आप अपने सिस्टम का जो है जो फ्री स्टोरेज बढ़ा सकते हो, क्या रिक्त स्थान बढ़ा सकते हो? तो उस स्थिति में आप याद रखना है कि उसका आंसर क्या होगा, नो होगा। क्या होगा? नो होगा, क्योंकि अभी भी वो फाइलें टेम्परेरी रूप से किस में है, आपके सिस्टम के अंदर स्टोर रहती हैं। और फाइलों को रीस्टोर करने के लिए किस फोल्डर का उपयोग किया जाता है, किस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है, तो रीस्टोर का ही किया जाता है। और रिसाइकल बिन को जो है खाली करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, एम्प्टी रिसाइकल बिन का इस्तेमाल किया जाता है। इतनी सी बातें आप सभी को पता होगी, नहीं है तो इन सभी को आप जानने जान लेना, क्योंकि एग्जाम में आपके लिए हेल्प होने वाली है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप सभी से उम्मीद है जल्दी से जल्दी भाई कमेंट करते रहिए, है ना, कि मैक्रो क्या है। अब मैक्रो विद्यार्थियों, इसका तो मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता देता हूं, आप सभी लोग भी कमेंट करते रहे। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाता है, यानी वीबीए का उपयोग करके दोहराव कार्यों को स्वचालित करने के लिए MS Word, Excel, Access power point में बनाए गए क्या होते हैं, एक छोटे प्रोग्राम होते हैं, जिनको हम क्या नाम देंगे, मैक्रो नाम देंगे। तो इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आप रखना, वैसे ऐसे क्वेश्चन आपसे आराम से हो जाएंगे, है ना। आगे बढ़ते हैं, अति महत्वपूर्ण question, exam point of view से काफी शानदार और जानदार क्वेश्चन ये भी हो जाता है कि अंतिम परिवर्तन को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो विद्यार्थी देखिएगा, ये क्वेश्चन काफी वैसे अगर माना जाए तो सस्ता क्वेश्चन है, लेकिन वैसे काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन ये भी माना जाता है। अब आप बोलेंगे कि सर अंडू करे या रेडू करे या दोनों करे, है ना, तो भाई मेरी राय मानो तो आप दोनों पे एक बार लगा दीजिएगा, है ना। दोनों पे आप जब लगाओगे तो आप बोलेंगे सर दोनों पे आपने कैसे टिक लगा दिया। तो विद्यार्थी देखिएगा कि अंतिम परिवर्तन को एक तो होता है सक्रिय करना, क्या होता है, यानी एक्टिव करना, और एक होता है इनएक्टिव करना यानी निष्क्रिय करना, है ना। तो सक्रिय करने के लिए और निष्क्रिय करने के लिए आप इनमें से रेडू और अंडू, है ना, इनका उपयोग करोगे। तो यहाँ से जो करेक्ट ऑप्शन आपका ए व बी दोनों हो जाता है। यानी कि आप क्या करते हो, नॉर्मली क्या करते हो कि आपने अपने कंप्यूटर के अंदर मान के चलो कि आपने नो नाम लिखा, अब नो को आपने क्या किया, कंट्रोल के साथ में आपने क्या दबाया, जेड दबाया, तो वो वहां से क्या हो जाता है, हट जाता है। यानी निष्क्रिय तो किसके द्वारा होता है, अंडू के द्वारा, लेकिन जो सक्रिय होता है वो आपका किसके द्वारा होता है, रेडू के द्वारा होता है। तो इन दोनों बातों को आपको क्लियर रखना है। एग्जामिनर की जैसी अप्रोच होगी वैसा आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, लेकिन जिसने अच्छे से पढ़ा है वो ऐसे क्वेश्चन को कदापि गलत नहीं करेगा, कभी भी गलत नहीं करेगा, है ना, क्योंकि कंसेप्ट क्लियर मिस क्वेश्चन आपका कहीं भी जाने वाला नहीं है, क्वेश्चन आपकी झोली में आने वाला है, यानी 22 तारीख के दिन काफी एग्जाम हॉल में माहौल होने वाला है। विद्यार्थियों हमसे जो पढ़े हैं उन सभी विद्यार्थियों से आप कमेंट बॉक्स से राय ले सकते हो, काफी शानदार और जानदार उनका स्कोर रहता है और इस बार आपका भी रहने वाला है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों तक वित्तीय सेवाएं पहुंचाने के लिए निम्न में से कौन सा खाता खोला जाता है? तो विद्यार्थियों देखिएगा, इसके लिए जो खाता होता है आपका कौन सा, PMJDY है ना, PMJDY। आजकल तो ट्रेंड है कि ये ऐसे क्वेश्चन तो नहीं पूछे जाते, लेकिन एग्जामिनर की अप्रोच आपके सिलेबस में है तो हमें तो करवाना जरूरी हो जाता है। प्रधानमंत्री जनधन खाता यहाँ से बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। इसकी शुरुआत अगस्त 2014 में हुई थी। कब हुई थी? अगस्त 2014 में। ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है कि PMJDY की शुरुआत कब हुई, तो आपको पता रखना है अगस्त 2014 के अंदर हुई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये क्वेश्चन भी काफी शानदार आप सभी के लिए क्वेश्चन है। देखिए इंटरनेट वाले चैप्टर से आप सभी के लिए क्वेश्चन है, तो ये वाले जो है इंटरनेट से आपको एग्जामिनर भी क्या करेगा, दो क्वेश्चन आपको इंटरनेट वाले टॉपिक से दिया जाएगा और दो टॉपिक का मतलब चार नंबर आपके पक्के हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की ओर कि टेलीफोन नेटवर्कों के तारों पर डेटा प्रसारण से इंटरनेट प्रदान करने की जो तकनीक है निम्न में से क्या कहलाती है। तो मेरे विद्यार्थियों यहाँ से जो आप सभी जल्दी से जल्दी कमेंट करें, और ये वाली तकनीक आपकी क्या हो जाती है, DSL। अब DSL का पूरा नाम आप सभी को पता रखना है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो इसका जो पूरा नाम है वो क्या हो जाता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। क्या हो जाता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन इसका पूरा नाम हो जाता है। एक प्रकार की कनेक्टिविटी होती है, मैं ऊपर लिख रहा हूं डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, है ना। अब आप बोलेंगे सर ये डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन क्या होती है, तो विद्यार्थियों एक प्रकार की जो है कनेक्टिविटी होती है जिसके माध्यम से इंटरनेट को एक्सेस किया जाता है। तो ये जो है जो आपके DSL हो जाती है। ऑप्शन डी आप सभी ने दिया है, लगभग आप सभी विद्यार्थियों का करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं और अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, इस क्वेश्चन को तो भाई आप स्टार लगा दीजिएगा, क्योंकि अगर मेरी राय मानो तो एग्जामिनर का पसंदीदा क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन ये भी हो जाता है। और बाई चांस अगर ये नहीं पूछता तो प्रिंटर से तो एक से दो क्वेश्चन तो आप मान के चलो, है ना। प्रिंटर एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से एक या दो क्वेश्चन कभी कभार अगर एग्जामिनर की खोपड़ी घूम जाए तो आपको दो क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। और अगर प्रिंटर बिल्कुल छोटा सा चैप्टर है, अगर कंसेप्ट क्लियर मीन्स आपका क्वेश्चन भी क्लियर। देखो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है, जैसा कि क्वेश्चन में लिखा गया है। अब प्रिंटर आपके होते कितने हैं, दो प्रकार के, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। कौन कौन से, इंपैक्ट एंड नॉन इंपैक्ट आपके होते हैं। अब विद्यार्थियों इंपैक्ट जो होते हैं वो तो आपके कौन कौन से होते हैं, एक तो आपका कैरेक्टर और दूसरा लाइन। और नॉन इंपैक्ट में आपको नाम सुनने को मिले होंगे, डेजी व्हील है, सॉरी आपके कौन कौन से, इंकजेट हैं, लेजर हैं, थर्मल हैं, ये आपके कौन से नॉन इंपैक्ट हो जाते हैं। तो ये इतनी सी बातें आपको पता रहे, आगे और आते जाएंगे, मैं आपको बताता रहूंगा। अब देखो यहाँ से जो है आपको क्या पूछा है, क्वालिटी पूछा है। क्वालिटी का मीन्स होता है इसको मापने की इकाई आपकी कौन सी हो जाएगी, डीपीआई होगी। कौन सी होगी? डीपीआई। अब आप बोलेंगे सर डीपीआई का पूरा नाम, तो एग्जामिनर की कभी कभार अप्रोच ये भी होती है कि आपसे सीधा पूछेगा कि डीपीआई का पूरा नाम क्या है, तो डॉट्स पर इंच होता है। क्या होता है? डॉट्स पर इंच। ऑप्शन सी यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। जो अभ्यर्थी सेशन से लेट जुड़ रहे हैं भाई, आप सभी का भी तहे दिल से स्वागत आज के इस लाइव सेशन के अंदर। आप सभी अभ्यर्थी से उम्मीद है कि आप सभी अपने स्तर को जान के अपनी तैयारी में जुट जाइएगा, क्योंकि आज से महज आपके पाँच दिनों का समय रहा है। अब वो जो है आपका लक्ष्य काफ़ी दूर नहीं है, पाँच दिनों के बाद आपके हाथों में आपका पेपर होने वाला है। तो इस बार जो है पेपर की धुआं धुआं एग्जाम में करनी है। सीधी सी बात है कि Rscit जैसे एग्जाम में अगर 90% नहीं बने तो उस Rscit exam पर ही हमको धिक्कार है। हमारा तो एक ही स्लोगन है कि विद्यार्थी जो हमसे पढ़े वो 90 से पार जाए। अगर 90 से कभी कारणवश नहीं जा पाता तो 80 से पार तो आप सभी को ले जाने की गारंटी होने वाली है। वर्तमान विंडो को रिफ्रेश करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है? तो भाई जो है आपके विंडोज को रिफ्रेश करने के लिए कौन सा एफ फाइव आपका हो जाता है। आगे के जो ऑप्शन है एफ वन आपका हेल्प एंड सपोर्ट के लिए होता है, यानी कभी कभार आप कंप्यूटर को चला रहे हो, आपको नहीं पता है कि कैसे उसके अंदर काम करना है, तो आप सिंपली क्या दबाओगे, एफ वन दबाओगे, जिससे आपको हेल्प एंड सपोर्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा। आगे जो है आपको एफ थ्री दिखा है, ये किसके लिए होता है? तो आपका सर्च के लिए होता है। किसके लिए? आपका फाइंड के लिए होता है ना, यानी कि आप यहाँ से कोई भी कंटेंट को फाइंड वगैरह कर सकते हैं। एफ सिक्स का तो हालांकि कोई मे-, मेजर यूज नहीं होता, लेकिन एफ सेवन का आपका जो होता है स्पेलिंग एरर वगैरह के लिए होता है। एफ ट्वेल्व का काफ़ी बार पूछा जाता है, सेव एज के लिए होता है। किसके लिए? Save as. अब आप बोलेंगे सर ये सेव एज क्या होता है? तो विद्यार्थियों पुरानी फाइल को वापस आप किसी प्रकार से फॉर्मेट को चेंज करके आप जो सेव करते हो वो प्रोसेस आपकी कौन सी कहलाती है? सेव एज कहलाती है। इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन एफ फाइव जैसे कि आप सभी ने दिया है, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि गूगल ड्राइव का उपयोग या फिर गूगल ड्राइव का खाली जगह एक उदाहरण है, यानी जो आपको गूगल ड्राइव नाम दिख रहा है ये किसका एक एग्जाम्पल होता है। तो विद्यार्थी जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि गूगल ड्राइव क्या होता है, है ना। तो मैं आपको इसके अलावा और भी नाम बता देता हूँ। गूगल ड्राइव है, वन ड्राइव है, वन ड्राइव है, ड्रॉप बॉक्स है, है ना, ड्रॉप बॉक्स है। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं? तो आप बोलेंगे कि सर ये तो सारे के सारे क्या होते हैं, क्लाउड स्टोरेज होते हैं। अब आप में से आधे ऐसे बोलेंगे कि सर ये क्लाउड स्टोरेज क्या होते हैं? तो विद्यार्थियों क्लाउड स्टोरेज उसका नाम होता है जिसके अंदर आप डिजिटल कंटेंट को स्टोर कर सकते हैं, यानी आपके कोई भी डॉक्यूमेंट हो सकते हैं, मार्कशीट हो सकती है, उसको आप इंटरनेट के माध्यम से स्टोर कर सकते हो। किसके अंदर? क्लाउड स्टोरेज के अंदर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और कि विंडोज टेन पर फाइल या फोल्डर को लॉक करने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल आप करते हैं? तो जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाता है। मेरे विद्यार्थियों को समय की थोड़ी सी मर्यादा को ध्यान में रखते हुए मुझे सेशन को थोड़ा सा फास्ट करना होगा, आप जल्दी से जल्दी आप भी अपनी कमेंट करते रहे, क्योंकि टाइम फिर लंबा हो जाता है, फिर स्टूडेंट ज़्यादा देर तक टिकता नहीं है, है ना। तो इसीलिए जो है सभी को साथ में लेके चलना है, सभी का विकास करते हुए चलना है। ये फोल्डर लॉक यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। इसके द्वारा आप अपनी जो है फाइल फोल्डर को क्या कर सकते हो, लॉक कर सकते हैं। विंडोज डिफेंडर आपका एक प्रकार से रियल टाइम जो है आपका एंटीवायरस का एग्जाम्पल है, आप सभी को पता होगा। और कोर्टाना जो है वॉइस पावर्ड पर्सनल असिस्टेंट का एग्जाम्पल होता है, जैसा कि अपने मोबाइल में जो है आ, क्या बोलते हैं गूगल असिस्टेंट वगैरह होते हैं, उसी टाइप से कोर्टाना विंडोज़ 10 के अंदर होता है। आगे बढ़ते हैं कि ईमेल संदेश बनाने के लिए किस कीबोर्ड कुंजी का उपयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन को जो है ईमेल को आप टारगेट करो कि ईमेल से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, 101% एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ईमेल का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। ईमेल जो है क्या है, एक माध्यम है जिसके द्वारा आप जो है जो है अपनी जो मेल होता है उसको एक एक जो है डिवाइस से दूसरे डिवाइस में भेज सकते हैं, है ना। अब इसके अंदर कभी कभार सीसी और बीसीसी का पूरा नाम पूछता है। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी और बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इनमें क्या अंतर होता है ये आगे वाले सेशन में हम देखेंगे, लेकिन अभी के लिए इसका जो करेक्ट आंसर है कौन सा हो जाता है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस एम हो जाता है। ये क्या है, ये संदेश बनाने की, और संदेश बनाने के लिए उसको अपन क्या नाम देंगे, कंपोज नाम देंगे। क्या नाम देंगे, कंपोज नाम देंगे। और कंपोज किसी प्रकार का फोल्डर नहीं होता है, ये बात आपको गांठ बांध लेनी है, क्योंकि एग्जामिनर आपको यहाँ पे फंसाएगा, लेकिन आपको इस बार फंसने का नहीं है, है ना। क्वेश्चन जो है सत्रहवें का जो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है। विद्यार्थियों ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि ट्रस्ट सील क्या होते हैं। तो मेरे विद्यार्थियों ये किसी भी वेबसाइट के क्या होते हैं, विश्वास का प्रतीक है। क्या होता है, विश्वास का प्रतीक है। भाई पूरी दुनिया विश्वास पर टिकी हुई है, तो वेबसाइट पे भी विश्वास होना चाहिए, तभी वो वेबसाइट टिकी रहेगी। तो उनको क्या मिलती है, जो है उनको एक प्रकार से उनको मिलती है, सील मिलती है कि भाई ये वेबसाइट ट्रस्टेड है या नहीं है, तो उसीलिए जो है ट्रस्ट सील दी जाती है। तो इसके अंदर डेटा सिक्योरिटी भी होती है, बिजनेस वेरीफाइड भी होती है, प्राइवेसी सेल की भी सेल भी होती है। तो सरकारी ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है और आप सभी ने दिया है, तो भाई आप सभी का मोस्ट welcome. आप जुड़े हैं संध्या कंप्यूटर के इस बेहतरीन मंच के साथ में। आज का सेशन उम्मीद है आपको काफ़ी शानदार लग रहा होगा और आपकी उम्मीदों पे ऐसे ही हम खरे उतरते रहेंगे। आपके सेशन में आपको बोरिंग होने नहीं देंगे। विद्यार्थी जो सेशन को एंड तक देखेगा, गारंटी के साथ बोलता हूँ 35 क्वेश्चन का सेशन होता है, लेकिन 70 से 100 क्वेश्चन आपके तैयार करवा गारंटी इस आपके एजुकेटर की रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं कि कंप्यूटर में से दुर्भावनापूर्ण फाइलों को स्कैन कर हटाने का काम किसका होता है, तो जल्दी से जल्दी आप कमेंट कर दीजिएगा। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाता है, एंटीवायरस हो जाता है। यानी एंटीवायरस क्या करता है कि दुर्भावनापूर्ण फाइलों को आपके सिस्टम से हटाने का काम करता है। अवीरा है, कैस्पर की है, नेटस्केप है, ये सारे के सारे आपके क्या होते हैं, सॉरी नेटस्केप तो नहीं होता, अवीरा है, कैस्पर की है, ये सारे के सारे आपके एंटीवायरस होता है। नेटस्केप नेविगेटर तो आपका वेब ब्राउजर का एग्जांपल होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि डिनाइल ऑफ सर्विसेज कंप्यूटर के अंदर क्या करता है। तो विद्यार्थियों डिनाइल ऑफ सर्विसेज जल्दी से जल्दी कमेंट करें और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए, यानी आपके कंप्यूटर को ओवरलोड करेगा। क्या करेगा? आपके कंप्यूटर को ओवरलोड करेगा और आपको पता ही नहीं चलेगा, फिर सिस्टम को धीरे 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 नुकसान पहुंचा के आपके सिस्टम को खराब करने की जिम्मेदारी कौन उठाता है? तो भाई वो काम किसका होगा? डिनाइल ऑफ सर्विसेज का हो जाता है। यहाँ पे कोई सरकारी ऑप्शन पे टिक नहीं करेगा, ए व बी दोनों अगर किया तो यहाँ से आपके नंबर जाने वाले हैं। यहाँ से करेक्ट ऑप्शन आपका कौन सा होता है? कंप्यूटर को ओवरलोड करना। आगे बढ़ते हैं next question, question number 21 screen पे आ चुका है। तो जल्दी से जिस, जिसने भी अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा और दबा के एक बार क्या कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि 22 तारीख के दिन एग्जाम में बैठने वाले हर एक स्टूडेंट तक ये क्लासेस होनी चाहिए और वो भी अपने आप को एग्जाम हॉल में सिक्योर महसूस करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं कि इनमें से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर पर रन करता है और दूसरे सॉफ्टवेयर पर जो है दूसरे सॉफ्टवेयर को कार्य करने या कुछ भी आप बोल सकते हो प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। तो विद्यार्थी देखिएगा, आपके सिस्टम के अंदर मैंने या सर ने भी जब आपको पढ़ाया होगा एक नाम आपके सामने लिया होगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं ना, एप्लीकेशन और सिस्टम। ये जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं ना, आपके सिस्टम को शुरू करवाने का काम करते हैं और उसी के अंदर एक नाम क्या आता है, ऑपरेटिंग सिस्टम आता है। क्या आता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे कि विंडोज़ सेवन है, विंडोज़ एन टी है, विंडोज़ विस्टा है, विंडोज़ टेन है, है ना, विंडोज़ जो आपका सेवन है, ये जितने भी नाम है, एक्सपी है, तो ये सारे के सारे क्या है, लाइनक्स है, यूनिक्स है, है ना, तो ये मैक ओ एस है, एप्पल आई ओ एस है, एंड्रॉयड है, ये सारे के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। और ये क्या करते हैं, आपके सिस्टम को शुरू करवाने का काम करते हैं। और जैसे आपका सिस्टम शुरू हो जाता है फिर आप क्या कर सकते हो, जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हो और जितने भी हार्डवेयर हैं उनका आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कौन सा, ऑप्शन ए बिल्कुल ही आपका करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है। तो विद्यार्थी सोशल नेटवर्किंग क्या होती है, जिसके माध्यम से आप अपने परिवार, रिश्तेदार जो कुछ भी आपके हैं उनसे आप जो है चैट कर सकते हो, यानी बातें आप कर सकते हैं, तो उसी को अपन क्या बोलेंगे, सोशल नेटवर्किंग साइट बोलेंगे। फेसबुक भी होती है जिसको मार्क जकरबर्ग ने 2004 के अंदर बनाया था, माई स्पेस भी होती है, फ्लिकर भी होती है, और विकीपीडिया नहीं होती, क्योंकि विकीपीडिया तो क्या है, एक सार्वजनिक वेबसाइट है जिसके जिसके अंदर आपको जो है बहुत सारी जानकारी मिलती है। एक समुदाय की वेबसाइट होती है, किसी व्यक्ति विशेष की वेबसाइट नहीं होती है। विकीपीडिया जस्ट एक वेबसाइट का एग्जाम्पल होता है। आगे बढ़ते हैं कि सीडी डीवीडी उदाहरण है। तो जल्दी से जल्दी विद्यार्थियों कमेंट करें कि भाई ये सीडी और डीवीडी आखिरकार क्या होती है। तब तक मैं आपको बताता हूं कि सीडी का पूरा नाम विद्यार्थियों कॉम्पैक्ट डिस्क होता है और डीवीडी का पूरा नाम डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी होता है। जैसे एग्जामिनर की अप्रोच होगी उसके अकॉर्डिंग आपको बात करनी है। ये जो है एक प्रकार की मेमोरी है और कौन सी मेमोरी के अंदर आता है, सेकेंडरी मेमोरी के अंदर आता है। एक सेकेंडरी के अंदर भी फिर आप बोलेंगे कि सर ये तो क्या है, ऑप्टिकल डिस्क होती है। ऑप्टिकल डिस्क होती है जो डेटा को स्टोर करने में काम आती है। आगे बढ़ते हैं कि इंटरनेट एक्सेस करने के लिए निम्न में से किसकी आवश्यकता होती है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। जल्दी से जल्दी कमेंट करें कि सर आखिरकार क्या होता है इसका करेक्ट आंसर। इंटरनेट सेवा यानी कि क्या नाम बोला इसको, आईएसपी। आईएसपी का पूरा नाम इंटरनेट सर्विस प्रोटोकॉल। मॉडेम का पूरा नाम मॉड्यूलेटर टू डीमॉड्यूलेटर होता है। और वेब ब्राउजर आपकी गूगल क्रोम है, सफारी है, है ना, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, माइक्रोसॉफ्ट एज है, ये सारे के सारे आपके वेब ब्राउज़र, इनकी भी ज़रूरत होती है। तो सरकारी ऑप्शन डी आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। जैसा आप सभी विद्यार्थियों ने करेक्ट ऑप्शन दिया है, भाई आप सभी बधाई के पात्र हैं कि आपकी तैयारी बिल्कुल सही दिशा में जा रही है। आगे बढ़ते हैं कि एक ऐसी संख्या जो इंटरनेट का पता होती है, तो अभी तो मैंने बोला है कि जब भी संख्या नाम दे तो किस पे टिक लगाना है आपको, आईपी एड्रेस पे लगाना है। जैसा कि आप सभी कमेंट में दे रहे हैं भाई आईपी एड्रेस यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। सर यूआरएल क्या होता है, तो विद्यार्थी यूआरएल का पूरा नाम यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। भाई शब्दों पे ध्यान देना, राइटिंग तो वैसे आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगी क्योंकि जो है लिखी ऐसे रहे हैं। जो है यूआरएल का पूरा नाम यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। और ये जो है हमेशा आपकी किस में लिखा जाएगा, आपके ऐसे कीवर्ड में लिखा जाएगा, जैसे एच टी टी पी एस है, फिर मान के चलो W W W dot Google dot com, तो ये क्या है, ये गूगल का एड्रेस है, है ना। तो ये एड्रेस ही क्या होता है, यू आर एल होता है। जबकि वही एड्रेस अगर आपको किस में मिले, संख्याओं में मिले, तो फिर आप किस पे जाओगे, आईपी एड्रेस करोगे। आईपी एड्रेस का पूरा नाम इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। तो इतनी सी जानकारी जैसे ही आपको पता होगी भाई एग्जामिनर आप पे फिदा होने वाला है और बिल्कुल दो नंबर यहाँ से आपके पक्के होने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन सी ईमेल से संबंधित फोल्डर नहीं है, है ना। तो ईमेल का पूरा नाम मैंने आपको बता दिया ना, इंटरनेट मेल होता है। अब देखो इसमें सीसी बीसीसी ये जानकारी तो आपको दे दी, इनके पूरे नाम आप सभी लोग याद रखना। इसका फोल्डर मैंने थोड़े टाइम पहले बोला था ना कि कंपोज नहीं होता है। कंपोज क्या है सर, तो कंपोज जो है आपके जस्ट फाइल को क्रिएट करने का एक तरीका है। ये किसी भी प्रकार का जो है फोल्डर नहीं होता है। सेंट मेल बिल्कुल होता है, यहाँ से आप एक व्यक्ति को जो है फाइल जो है या ईमेल जो है आप सेंड कर सकते हैं। ड्राफ्ट में सर हम क्या करेंगे, तो मान के चलो कि आप किसी भी ईमेल को लिख रहे थे, आपको काम आ गया या किसी कारणवश आपकी फाइल वो अधूरी रह गई है, तो उसको हम किस में देखने देख पाएंगे, ड्राफ्ट के अंदर। स्पाम याद रखना अनचाहे मेल होते हैं, क्या होते हैं, अनचाहे मेल होते हैं, क्या होते हैं, अनचाहे मेल। इसके अलावा एक नाम आपको हमेशा देखने को मिलेगा सर क्या, तो वो नाम आपको देखने को मिलेगा ट्रेस। अब ट्रेस क्या होता है, जहाँ पे आप डिलीट फाइलों को स्टोर कर रखते हो, यानी डिलीट फाइलों का मेरा मतलब है ईमेल, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 27 आप सभी की स्क्रीन पे, आप सभी विद्यार्थी जो सेशन से लेट जुड़ रहे हैं भाई आप सभी का तहे दिल से स्वागत। आप हैं Rscit के एक बेहतरीन मंच के साथ में जो आपको इस बार एग्जाम में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस देने वाला है। आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की ओर कि एक ऐसी वेबसाइट जिसका उपयोग वस्तु को खरीदने और बेचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो भाई 3 से 4 बार मैंने बता दिया ये क्वेश्चन तो बोल बोल के, तो ई कॉमर्स यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। इसके प्रकार B to C, B to B, C to C, C to B, है ना। सी का मतलब कंज्यूमर, बी का मतलब बिजनेस, बाकी आप सभी जानते हो क्या क्या इसके पूरे नाम हो जाएंगे। ये सर सर्च इंजन भी बता दीजिएगा, तो सर्च इंजन जो है आपके गूगल है, याहू है, बिंग, ये तीनों के तीनों आपके सर्च इंजन होते हैं। आगे बढ़ते हैं कि विंडोज़ का कौन सा प्रोग्राम फाइल या फोल्डर को व्यवस्थित करने में काम आता है। तो बस जल्दी से जल्दी आप सभी लोग कमेंट करें कि इनमें से कौन सा काम आएगा। तो विंडोज़ एक्सप्लोरर जो आपको नाम दिख रहा है, ऑप्शन ए यहाँ से आप बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आप सभी ने जो है करेक्ट विकल्प को सूच किया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि एक्सेल विंडो का कौन सा क्षेत्र सेल के मान एवं सूत्र को प्रदर्शित करता है। तो विद्यार्थियों जल्दी से जल्दी कमेंट करें। देखो एक्सेल है, एमएस वर्ड है, आ, आपका पावर पॉइंट है, ये तीनों चैप्टर हम आपको अलग से और भी करवाएंगे, क्योंकि यहाँ से जो है एग्जामिनर की, देखो एग्जामिनर आपको केवल इन तीन चैप्टर में फंसाएगा और इन तीन चैप्टर से आपको एग्जाम में तकरीबन आपको छः क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब छः क्वेश्चन अगर बाई चांस वो भी आपके गलत हो जाते हैं ना, तो मैं आपको उनतीस क्वेश्चन तो हूबहू आपको इन सेशन से देखने को मिलेंगे, है ना। यानी कि ये छह क्वेश्चन भी जरूरी तो नहीं होता, लेकिन कभी कभार एग्जाम की अप्रोच थोड़ी सी हट जाती है। तो देखो प्रैक्टिकल वाले टॉपिक हैं तो इनकी ज़्यादा गारंटी तो नहीं ली जा सकती, हालांकि इनमें भी आपको अप्रोच दी जाएगी जैसा एग्जामिनर की अप्रोच है, आज से जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग। और प्लस हम विद्यार्थियों प्लस सिक्स ईयर से भी ऊपर का जो है ऑफलाइन क्लासेस में भी हम पढ़ाते हैं, तो हमें पता है कि किस टाइप से आपकी क्वेश्चन एग्जामिनर की अप्रोच रहती है। तो आप बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म के साथ में है, कतई आपको चिंता करने वाली बात है नहीं। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन फॉर्मूला बार हो जाता है। तो आप तो बस इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आपको अधिक से अधिक लोगों तक फैलाना है, ताकि भाई हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जैसे स्टूडेंट लाइव आते हैं तो हमारी जो मेहनत है और भी उसमें रंग लाने लग जाती है, है ना। तो यदि एक कंप्यूटर में एक से अधिक प्रोसेसर होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? तो विद्यार्थी ये तो पता है कि एक से अधिक यानी मल्टी, और क्या बोला है आपसे प्रोसेसर, तो ऑप्शन बी यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट हो जाता है कि ये ज़िंदगी कुछ ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले वाले से बेहतरीन हो और कुछ ज़्यादा उम्मीदें नहीं है। बस ये वाला जो सेशन है और आपका जो एग्ज़ाम है काफ़ी शानदार और जानदार होना चाहिए। बाकी तो सब महादेव की कृपा है, सब पे बनी रहेगी, है ना। आगे बढ़ते हैं कि किसके द्वारा मैसेज के साथ फाइलों को भी भेज सकते हैं। तो विद्यार्थियों यहाँ से क्या है, अटैच, है ना। अटैच से क्या कर सकते हो कि आप अपने ईमेल के साथ में किसी भी फाइल फाइल हो सकता है उसको आप जोड़ सकते हैं, है ना। और उसकी मैक्सिमम साइज कितनी होती है, 25 एमबी होती है, यानी आपकी फाइलें 10 हो सकती है, 15 हो सकती है, जो भी है, लेकिन 25 एमबी से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस बात को हमेशा याद रखना। बीसीसी का मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। सब्जेक्ट में जो आपका सब्जेक्ट होगा उसको आप लिखोगे, और टू का मतलब जिसको आप लिखना चाहते हो उसका एड्रेस इसके अंदर लिखा जाता है। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जब भी ईमेल एड्रेस लिखा जाएगा या ईमेल आईडी लिखी जाएगी तो सारे लेटर स्मॉल होंगे, एट द रेट का सिंबल होगा, बीच में स्पेस नहीं होगा, और बाकी जो है आप देख सकते हो ये तीनों बातें आपको याद रखनी है कि सारे letter small, at the rate का सिंबल होना चाहिए और स्पेस टेक्स्ट के बीच में नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रिंटर सबसे अच्छी गुणवत्ता वाली वेक्टर या ग्राफिक्स का उत्पादन करता है। तो विद्यार्थियों को प्रिंटर आपका कौन सा डिवाइस, आउटपुट डिवाइस कितने प्रकार के मैंने आपको सारे बता दिए। तो यहाँ से लेजर प्रिंटर आपका करेक्ट हो जाता है। और लेजर किसका इस्तेमाल करता है, टोनर, ब्लैक सूखा पाउडर, है ना, ब्लैक सूखा पाउडर इसका इस्तेमाल करते हुए प्रिंट करने का काम करता है। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। सर ये प्लॉटर क्या होता है? तो विद्यार्थियों प्लॉटर जो है आपकी उच्च गुणवत्ता वाली यानी हाई क्वालिटी के वेक्टर या ग्राफिक्स का उत्पादन कौन करता है, प्लॉटर करता है। और डेजी व्हील ये आपका एक इम्पैक्ट प्रकार का प्रिंटर होता है जिसको आप कैरेक्टर के अंदर इसका नाम ले सकते हैं। आगे फिर आप देखना कि एक तो आपका होता है इंकजेट, इंकजेट इंक का इस्तेमाल करते हुए प्रिंट करता है, और एक आपका होता है थर्मल, थर्मल होता है गर्म तत्वों का उपयोग करते हुए प्रिंट करता है। देखो अभी जितनी भी बातें बोल रहा हूँ हो सकता है कि अभी के लिए आपको याद नहीं हो रही है, लेकिन जब आप सेशन के साथ में रेगुलर रहोगे तो कतई चिंता वाली बात नहीं है। एग्जाम हॉल में अपने आप को काफ़ी सुरक्षित महसूस करने वाले हो। आगे बढ़ते हैं कि किसी फाइल का नाम बदलने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है, तो जल्दी से जल्दी कमेंट कर दीजिएगा कि इसको हम क्या बोलेंगे, रीनेम बोलेंगे। यानी आपके फाइल का नाम पहले से लिखा हुआ है लेकिन आपका क्या हो रहा है, मूड चेंज हो रहा है, आप क्या करेंगे उस फाइल का नाम बदल के वापस नाम लिखना चाह रहे हैं, तो भाई एफ टू यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है रीनेम के लिए। बाकी एफ वन मैंने आपको बता दिया हेल्प एंड सपोर्ट के लिए होता है। सर ये बार कोड रीडर वाला क्वेश्चन आ गया है, तो भाई बार कोड कौन सी डिवाइस, तो आप बोलेंगे पुट रे पुट, कौन सी इनपुट, कौन सी इनपुट। डिवाइस कितने प्रकार की होती है आपकी, तीन प्रकार की, इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग। इनपुट का मतलब होता है जो आपकी सूचना को या आपके निर्देश को कंप्यूटर तक पहुंचाता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इन और पुट। यानी कि बार कोड कौन सी हो जाती है, इनपुट। ये क्या करती है, बार कोड को स्कैन करके कंप्यूटर तक पहुंचाती है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इनपुट डिवाइस बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज की स्लाइड का अंतिम क्वेश्चन। आई होप आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। भाई अगर सेशन के साथ में एंजॉय किया है और सेशन को पसंद किया है तो जल्दी से जल्दी आप सभी लोग इस सेशन को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ये सब्सक्राइब करने से क्या होता है कि हमारे भी क्या होती है, फैमिली थोड़ी सी बढ़ती है, और जैसे ही फैमिली बड़ी होगी हम जो है काफ़ी शानदार आपके लिए मेहनत करने वाले हैं। तो विद्यार्थियों कतई चिंता वाली बात नहीं है, पुराने जो जितने भी स्टूडेंट हैं उनका आप रिव्यू लीजिएगा, उसके बाद में किसी प्लेटफॉर्म पे आप भरोसा कर दीजिएगा। ऐसे ही उठ के किसी के भरोसे नहीं बैठना है। हालांकि बहुत सारे अच्छे चैनल भी हैं, हम किसी की निंदा नहीं करते, लेकिन आपको एक सुरक्षित चैनल के साथ में जाना है जो एग्जाम हॉल तक आपका साथ दे और उसी क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करवाएं जो आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं और ये क्वेश्चन कि इनमें से कौन सी टॉगल कुंजी नहीं है, तो विद्यार्थी टॉगल कुंजी नहीं है, इसका मतलब यहाँ से क्या हो जाता है, कंट्रोल शिफ्ट अल्ट। कौन सी, कंट्रोल शिफ्ट और अल्ट, ये तीनों की तीनों कॉम्बिनेशन होती है। बाकी कैप्स लॉक है, नम लॉक है, स्क्रॉल लॉक, ये तीनों की तीनों आपके टॉगल कुंजी होती है। तो ये था आज का सेशन, उम्मीद है काफ़ी आपको पसंद आया होगा। विद्यार्थियों आप सभी ने है सेशन को एंड एंड तक एंजॉय किया, तो ये आप सभी का स्वागत, आप सभी जुड़े थे एक बेहतरीन सेशन के साथ में। और और भी अगर किसी भी प्रकार की एग्जाम से रिलेटेड दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें, उस पर हम स्पेशली फोकस करेंगे ताकि आपको एग्ज़ाम में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। विद्यार्थियों आपके लिए ही हम हैं और आपकी वजह से ही हम हैं, अगर आप नहीं हैं तो हम कुछ भी नहीं हैं। यानी आप सभी विद्यार्थियों का जो प्यार मिलता है उसी के भरोसे ये जितने भी चैनल हैं ये चलते हैं, बाकी सब आपकी ही कृपा है। जब तक आप हैं तब तक हम हैं, और जब तक हम हैं तब तक आप हैं। यानी ऐसे ही मिलके इस परिवार को काफ़ी बड़ा बनाएंगे। और आप सभी से उम्मीद है कि आप सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेंगे। अभी के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड नाइट, मिलेंगे कल और एक नेक्स्ट सेशन के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।